में मौजूदगी भी कम थी और बड़े विपक्षी नेता लाल किले पे नहीं थे। ये बड़ा एक संदेश देता है कि मोदी जी राजनीति को वहां ले आए हैं जहां विभाजनकारी मानसिकता बहुत चरम पर है। और दूसरी कि पूरे लगातार उनका जो 1.5 घंटे का भाषण था वो विपक्षी एकता को डेडिकेटेड था।
जी।
मैं आज उम्मीद कर रहा था कि प्रधानमंत्री शायद आखिरी भाषण में अपने लाल किले से निकलेंगे उस खोल से बाहर और एक लोगों की उम्मीदों को, लोगों की आकांक्षा, लोगों के डर को वो एड्रेस करेंगे कि वो केवल राजनीतिक नहीं है, वो एक स्टेट्समैन भी हैं। तो वो स्टेट्समैन की तरह एक मिनट भी नहीं दिखाई दिए। देखिए, 10 साल लाल किले से, 10 बार लाल किले से देश को संबोधित करने के बाद नरेंद्र मोदी पंडित नेहरू, इंदिरा गांधी, डॉक्टर मनमोहन सिंह की लीग पे पहुंच गए हैं।
जी।
और आप तुलना कीजिए इन प्रधानमंत्रियों से जब वो लाल किले बोलते थे या उनके शासनकाल में क्या क्या हुआ है या उनकी स्पीचेस, तो आपको मोदी साहब की कोई ऐसी स्पीच नहीं याद आएगी जो आप याद कर सकें साल भर पहले की, 2 साल पहले की, 3 साल पहले की। मोदी जी स्पीच अपनी देते हैं 3 दिन के लिए,
जी।
हेडलाइन बनेगी, सोशल मीडिया में ट्रेंड होगा, उसके बाद कोई अगला मुद्दा। तो आज मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि शायद नरेंद्र मोदी नहीं करेंगे। दूसरा, एक डिजाइन दिखाई दे रहा है उनके हाल के एक्शन में और आज की स्पीच में। संसद में भी उनके भाषण में एक ट्रेंड दिखाई दिया था जो कि चिंताजनक था, जब उन्होंने मिजोरम और ऑपरेशन ब्लू स्टार का हवाला देते हुए भारतीय सेना के ऑपरेशंस पे सवाल उठाए थे। तो एक अलग तरीके का, मतलब मैं उसको अभी नहीं इस स्थिति में हूँ कि उसको डिकोड कर पाऊँ कि मंशा क्या थी ये करने की। लेकिन आप देखिए कि ये कानून पास होता है जिसमें कि इलेक्शन कमीशन में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को हटा दिया जाता है इलेक्शन कमिश्नर्स के अपॉइंटमेंट में।
जी।
अपना इलेक्शन कमिश्नर क्यों चाहिए? और अब आप इसको जोड़ कर देखिए कि अगली बार भी भाषण मैं ही दूंगा लाल किले से।
तो मुझे एक उसमें कहीं कोई एक तस्वीर दिखाई देती है जो कि चिंताजनक है और इस बारे में चर्चा होनी चाहिए।
जी।
दूसरी बात कि आप देखिए कि विपक्ष के पास जो रणनीति है, और अब मुंबई में अभी वो लोग मिलेंगे इस महीने के आखिर में, और भारत जोड़ो यात्रा दोबारा शुरू हो रही है, तो विपक्ष ने मोदी जी को पहली बार पिछले इस साल में 2023 के शुरुआत से अपनी पिच पर लाकर खेलने को मजबूर किया है। अभी तक विपक्ष के लोग मोदी जी को एड्रेस करते थे, मोदी जी कुछ कह देते थे और विपक्ष उसके हिसाब से अपनी बयान, अपनी योजनाएं, अपनी रणनीति बनाता था।
जी
अब ये काम मोदी जी कर रहे हैं। इंडिया गठबंधन को के खिलाफ बोलकर, उसको इंडियन मुजाहिदीन, ईस्ट इंडिया कंपनी बताकर, या परिवारवाद की राजनीति बताकर, या फिर भ्रष्ट बताकर सबको। और अगर भ्रष्टाचार की मतलब कोई तुलना की जाए तो ये सरकार का स्कोर बाकी सरकारों से काफी आगे होगा।
जी जी बिल्कुल।
यहाँ लोग हजारों करोड़ रुपए लेकर देश से भागे हैं, यहाँ पे बड़े बड़े घोटाले हुए हैं हजारों लाखों करोड़ के, और अब सीएजी ने नए घोटाले खोलने शुरू किए हैं। हर स्तर पर घोटाला हुआ है। और सबसे बड़ी बात देखिए राजीव जी, कोई नीति, कोई कानून बनता है तो वो रिवर्सिबल होता है, मतलब कि अगली सरकार आएगी उसको ठीक कर देगी, अगला पार्टी सत्ता में आएगी तो उसको बदल देगी। पीछे होता भी रहा है ये। इंदिरा गांधी ने संविधान बदला, अगली जनता पार्टी की सरकार आई, वो अमेंडमेंट वापस कर दिए। तो ये रिवर्सिबल प्रोसेस है। लेकिन समाज में अगर एक बार नफरत फैल जाती है, मणिपुर में जो हो गया वो कोई सरकार किसी अध्यादेश से नहीं कर पाएगी। नूह में जो हो गया है, जो पूरे देश में हो रहा है, जिसकी परिणति हमने देखी कि किस तरीके से एक आरपीएफ का जवान चलती ट्रेन में 4 लोगों को मार देता है धर्म के आधार पर, या राजनीतिक मत विभाजित या राजनीतिक मत जो है अलग होने की वजह से।
जी।
ये उसी का परिणति है कि कपड़ों से पहचान लो। दूसरी एक अंतिम बात मैं कहना चाहता हूँ, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी 10 साल के बाद रहने के बाद और 10वीं बार लाल किले से बोलकर जा रहे हैं वो, तो जाहिर सी बात है कि इनकी तुलना करना लाजमी है, और खासकर भाषणों की। बहुत सारा एक वर्ग है जो ये कहता है कि मोदी साहब बहुत अच्छे ओरेटर हैं, बहुत अच्छा भाषण देते हैं।
आप देखिए आज सोशल मीडिया पे किसका भाषण ट्रेंड कर रहा है, किसका भाषण हमारे आपके मोबाइल पे आया है। पंडित नेहरू का ट्रिस्ट विद डेस्टिनी, लाल बहादुर शास्त्री का वो बयान अयूब को कि शाम की चाय हम लाहौर में पियेंगे, आज तक लोग याद करते हैं। इंदिरा गांधी की तमाम स्पीचेस लोग याद करते हैं। मनमोहन सिंह के बहुत सारे स्पीचेस, मनमोहन सिंह की गिनती अच्छे ओरेटर्स में नहीं होती है, उनकी भी बहुत सी बातें याद करते हैं।
जी
और मनमोहन सिंह का कंट्रीब्यूशन आर्थिक क्षेत्र में है या हमारी आपकी मेरी राय उनसे फर्क हो सकती है, लेकिन एक कंट्रीब्यूशन है उनका। मेरा कहने का मतलब यह है राजीव जी कि मोदी साहब का आज से 5 साल बाद, मैं लाल बहादुर शास्त्री को 65-70 साल बाद आज याद कर रहा हूँ, 50 साल बाद, 50 साल बाद उनकी बात याद आ रही है। नेहरू की स्पीच 77 इयर्स के बाद याद आ रही है। आज से मुझे कोई बता दे कि पिछले 6 महीने में मोदी साहब की ऐसी कौन सी स्पीच है जो आप लोगों को याद है?
जी।
मुझे लग रहा था कि मोदी साहब इसको एड्रेस करेंगे कि जब वो 10 साल कोई प्रधानमंत्री रह जाता है, उसका इतिहास में एक पन्ना लिख जाता है। उस पन्ने में क्या लिखा जाए इतिहास के, वो खुद ही लिखता है, अपने एक्शन से, अपनी वाणी से, अपनी नीतियों से। मुझे दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि भविष्य का इतिहासकार बहुत अच्छी बातें उनके बारे में नहीं लिखेगा।
जी।
मुझे लगता था कि मोदी साहब इस फिक्र को आज लाल किले से एड्रेस करेंगे, वो उन्होंने नहीं किया।